आम के सीजन में आम से वनाएंगे जबरदस ठंडी-ठंडी मैंगो कुल्फी या फिर मैंगो आईस-क्रीम बिना किसी क्रीब के बिना किसी कंडेंस्ड मिल्क के बिना किसी कौनफलोर को यूज किये हम बनाएंगे सिर्फ दो चीजों से बहुत ही लाजवाब मैंगो कुलफी या आइस क्रीम तो चलिए बनाते हैं इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम ले लेते हैं कड़ाई और उसके अंदर मैं डाल देती हूँ यह फुल फैट क्रीम दूद तो यहां मैंने तीन कब दूद लिया है और अब हम इसे फुल फ्लेम करके एक उबाल ले ले लेते हैं इसके अंदर तो जैसे ही इसके अंदर एक कुबाल आ जाता है हम कर देते हैं फ्लेम को लो से मीडियम और लो से मीडियम करने के बाद हम इसके अंदर डाल देंगे यहां पर चीनी यहां मैं चार बड़े चमब चीनी का इस्तमाल कर रही हूं और उसके बाद हमें इसे दूद को इतना पकाना है कि यह तीन कप से एक कप और बीच बीच में आप थोड़ी थोड़ी देर में आईए और इसको चलाते रहिए वो इसलिए ताकि ये दूद जो है वो नीचे लगना जाए और जिसकी स्मेल हमारे आइसक्रीम में बिल्कुल भी नाए इसके लिए हमें इसे थोड़ी थोड़ी देर में चलाता रहना पड जब तक यह तीन कप से एक कप ना हो जाए और फ्लेम रखनी है हमें लो से मीडियम पर तो जैसे जैसे यह दूद गाड़ा होगा वैसे इसके अंदर और अच्छा फ्लेवर आएगा तो अब यह दूद जो है वह अच्छा से गाड़ा हो चुका है एक कप रह चुका है अब हम इसके अंदर डाल देंगे ड्राइफूट तो यहां मैंने काजू और पिस्तेली है जिने बारीक चॉप कर लिया है आप चाहे तो आपके मन पसंद कोई भी ड्राइफूट जो आप खाते हो आपके बच्चे खाते हो वो ड्राइफूट साप ले सकते हैं उसे फाइनली चॉ इसके अंदर डाल देंगे यह मैंगो पल्प क्योंकि आम की कुलफी है तो आम तो जरूर देलेगा यहां मैंने पका हुआ एक आम ले लिया है और चील के मिक्सी में पीस लिया है बिना पानी का स्तमाल किये और उसको अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो आम जो था वो म कि हम दूसरे मोल्ड के अंदर डाल देंगे अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो आप सिंपली ग्लास के अंदर भी पतले वाले ग्लास के अंदर भी इस मिक्स्चर को डाल सकते है या फिर कटोरी के अंदर भी डाल सकते है या फिर यह नया तरीका मैं आपको दिखाती तो यहाँ पर हम एक मोल्ड को अच्छे से बंद कर देंगे और दूसरे के ऊपर मैं लगा दूँगी यहाँ पर यह फॉयल पेपर फॉयल पेपर लगाने के बाद मेरे पास एक यह कुलफी की स्टिक पड़ी भी थी वो हम इसके अंदर डाल देंगे क्योंकि बच्चे जो हैं वो इस तरीके से इस्टिक वाली कुलफी बहुत पसंद करते हैं तो यह उनके लिए और बाकी यह जो है इसके उपर मैं क्लिंग फिल्म लगा दूँगी अगर आपके पास यह नहीं है तो डोंट वरी आप इसके उपर भी फॉइल पेपर लगा सकती है या फिर सिंपल पिन्नी और एक दो के ऊपर मैं लगा दूँगी यह टूथपिक और इसको हम अब डी फ्रीजर में रख देंगे 24 गटे के लिए 8 से 10 गंटे में भी अच्छी जम जाती है बढ़ 24 गंटे में रिजल्ट बहुत जबर्दस आता है तो यहां पर एक हम खोल लेंगे और उसके बाद हम मैंने यहां पर यह सादा पानी ले लिया या नॉर्मल टेंपरेचर का पानी इसके अंदर हम मोल्टो थोड़ी दिर गुमाएंगे ताकि यह जो हमारी कुल्फी है वो अपनी साइडों को छोड़ दे और उसके बाद हम एक शार्प नाइफ लेंगे उसके साइड्स को हम थोड़ा सा लूस करेंगे और इसको निकाल देंगे अब दूसरी ले ले लेते हैं यह फॉइल पेपर वाली इसको भी वापस से पानी में थोड़ा से देर गुमाएंगे ताकि इसकी किनारे जो हैं वो छूट जाएं और उसके बाद हलके हलके हाथ से इसको गुमाएंगे या फिर नाइफ की मदद से या फिर इसी तरीके से और यह आसानी से बाहरा जाएगी आइस क्रीम हमारे कुलफी बनके तयार हो चुकी है अब देखते हैं दूसरी वाली जिसमें हमने टूथपिक लगाई थी यह देखिए यह जिसमें हमने आइस जमाते हैं इस ट्रे में भी बहुत ही बढ़िया यह बनके आई है तो इस तरीके से आप खीचेंगे नहीं जैसे मैंने अभी खीचा यह क्योंकि टूथबिक बाहर आजाएगी इसको भी हम थोड़ा सा लूज करेंगे नाइफ की हपसे और इस तरीके से आसानी से बाहर आजाएगा तो हमारी यह कुलफी बनके बिल्कुल तयार है इसको गार्निश कर देंगे जो हमने बचा के रखे हुए दे ड्राइफ फूट्स उससे और इमिडेटली आप इसे सर्फ कीजिए आप चाहे तो इसको पीसिज में कट करके भी सर्फ कर सकते हैं लाइक आइस्क्रीम की तरह या फिर आप इसे कुलफी की तरह भी इंजोई कर सकते हैं टेस्ट में पूरी गैरेंटी है कि बहुत जबर्दस्त लगती है ये और जादा कुछ नहीं डाला है मावे जैसा स्वाद आ रहा है लेकिन मावा भी नहीं है क्रीमिश फ्लेवर है लेकिन क्रीम भी नहीं है तो इसे आप जरूर ट्राइ कीजिए पसंद आए हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना सबके साथ शेयर करना मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि मेरे चैनल को ग्रो करने में